नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant Gyan के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, बहुत सारे सवालों के जवाब को देते हुए मैं इस वीडियो को आपके बीच ला रहा हूं। लगातार आप लोग हमसे कह रहे हैं कि भैया मैथ आप पढ़ाना स्टार्ट कर दीजिए, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, एक दो दिन में मैं प्रॉपर आपको मैथ दे दूंगा, ठीक है। नौ दस वीडियो हो गए हैं, दस बारह वीडियो के तहत मैं जो है डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर के मैथ को समाप्त कर दूंगा। तो कृपया हमारी दिक्कतों को समझने का प्रयास करिए, लगातार मैसेज इस विषय को लेकर के ना करें, क्योंकि मैं भी जानता हूं कि मैंने जो बीड़ा उठाया है उस कार्य को करना है और मैंने जो कहा है उसे हंड्रेड परसेंट करने का पूरा प्रयास भी मेरी तरफ से रहता है। आज के इस वीडियो में उत्तर प्रदेश शिक्षक प्रशिक्षण जो आप सभी लोग, चाहे आप बीटीसी कर रहे हैं या कुछ बच्चे बीएड भी कर रहे होंगे, उनके भी माध्यम से हमारे पास सवाल आए थे कि भैया जो उत्तर प्रदेश के आ, मतलब आगामी शिक्षक भर्ती वो कब तक आएगी। मित्रों, आप सभी लोगों ने आरटीआई वगैरह देख लिया है, उसमें भी स्पष्ट है कि वर्तमान के समय में रियलिटी यही है, वर्तमान के समय में उत्तर प्रदेश में कोई भी शिक्षक भर्ती प्रक्रियाधीन नहीं है, न ही इस पर कोई विचार किया जा रहा है। लेकिन एक सकारात्मकता के तौर पे आप इसे ले सकते हैं कि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव से पहले कहीं ना कहीं अगर सरकार की मंशा दशा रही तो आपको एक शिक्षक भर्ती देखने को मिल सकती है, एक सकारात्मकता आप ले सकते हैं। बाकी उत्तर प्रदेश के जितने भी छात्र हैं वो छात्र जो है bihar शिक्षक भर्ती में अपनी एक उम्मीद तलाश रहे हैं। यह उम्मीद कहाँ तक सही होती है, कितने हद तक सही होती है, इस विषय को लेकर के मैं यह वीडियो दे रहा हूँ, ठीक है। इस विषय को लेकर के कई सारी वीडियो मैं आपको दे चुका हूं और निश्चित तौर पे आप सभी लोगों ने इस वीडियो को देखा होगा और अपनी आगामी रणनीति को आप सभी लोगों ने तैयार भी किया होगा। आज की वीडियो में बात करते हैं बेसिकली bihar शिक्षक भर्ती को लेकर के। जो भी बच्चा बीटीसी कर रहा है, सबसे बड़ी बात है क्या कौन कौन सा बच्चा इसमें एलिजिबल हो गया। जो भी बच्चा बीटीसी कर रहा है, जो भी बच्चा बीएड कर रहा है, ये दोनों बच्चे bihar शिक्षक भर्ती में जो आने वाली है उसमें एलिजिबल होने वाले हैं। अब यह जो शिक्षक भर्ती आने वाली है, यह भर्ती छः से लेकर के बारहवीं तक आने वाली है। अर्थात इसमें तीन कैटेगरी बनाई जाएगी, एक सिक्स टू एट बनाई जाएगी, एक नाइन टेंथ बनाई जाएगी और एक जो है ग्यारह बारह बनाई जाएगी। तो ग्यारह बारह और नाइन टेंथ में आपको नौकरी लेने के लिए आपको CTET वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके लिए bihar में एक यस्टेट होता है, उस परीक्षा को आपको पास होना चाहिए और ये परीक्षा हो भी चुकी है, बच्चे पास भी हो चुके हैं, आगे के लिए वो तैयारी कर रहे हैं। फिलहाल अगर आप इस कैटेगरी में नहीं है तो आपको इससे मतलब ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ज़्यादातर बच्चा सिक्स टू एट कैटेगरी में है, इसके लिए जो है CTET सेकंड पेपर पास होना चाहिए। आप सभी लोग जानते हैं CTET जो है सेकंड पेपर पास होना चाहिए। और जो सबसे बड़ी बात यह है कि बयासी पाना चाहिए, नब्बे पाना चाहिए। अदर स्टेट के लिए पूरे पूरे नब्बे नंबर पाना चाहिए, चाहे वो गर्ल्स है या मेल है या फीमेल है, बस।
लगातार मैसेज हमारे पास आते हैं, भैया मैं मेल हूँ, मैं फीमेल हूँ, इस तरीके से हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं, आपको 90 नंबर पाना चाहिए। अगर 90 नंबर से कम है तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। आपको झूठी दिलासा कोई दिलाए उससे मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप CTET अभी फिलहाल पास नहीं है तो क्या आगे पास होने जो दिसंबर वाला CTET होगा उसमें आप एलिजिबल रहेंगे कि नहीं रहेंगे। तो मैं कहता हूं कि कल से जो है, कल से, कल कितनी तारीख है, कल जो है 16 अक्टूबर है और 16 अक्टूबर से bpsctre का रिजल्ट आ रहे हैं, ठीक है। bpsctre जो प्रथम चरण की वैकेंसी हुई है, जो प्रथम वैकेंसी, प्रथम वैकेंसी जो हुई है उसके परिणाम जो है कल से आ रहे हैं, उसके परिणाम कल से आ रहे हैं। bpsctre के परिणाम जो है कल से आ रहे हैं। तो आप सभी को मैं बता दूं, आप सभी के लिए क्या हो सकता है जो परिणाम आ रहे हैं, इस परिणाम में आपके लिए कुछ नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन 16 तारीख से लेकर के 20 तारीख के बीच में आपको बीपीएससी के जो पिछले 1,70,000 वैकेंसी हुई है, जो पिछली 1,70,000 वैकेंसी हुई है, इस वैकेंसी के परिणाम आपके सामने हो जाएंगे। और जब परिणाम आपके सामने हो जाएंगे तो आपके सामने bpsctre, इसे टीआरई बोलते हैं, ठीक है, टीआरई 2.0 का जो है पूरा का पूरा खाका आपके सामने हो जाएगा, ठीक है, पूरा का पूरा खाका आपके सामने हो जाएगा। अब कुछ लोग कहेंगे अपेयरिंग, सबसे बड़ी बात जो है अपेयरिंग में आपको मौका मिलने वाला कि नहीं मिलने वाला है, तो मैं बता दूं अपेयरिंग में आपको मौका मिलने की प्रबल संभावना जागृत हुई है, क्योंकि जो bihar में, जो bihar में सिक्स टू एट वैकेंसी है उसके लिए CTET माना, मांगा जाएगा, ये स्टेट तो होगा नहीं और ना ही बीटेट होने वाला है, बीटेट इतने जल्दी वहां पे होगा नहीं, CTET होगा। और जो CTET का अभी फिलहाल जुलाई वाला रिजल्ट आया है उसमें बहुत कम, बहुत कम बच्चा पास है। और कोई भी सरकार हो, कोई भी सरकार हो, जब वैकेंसी देती है तो उसका एक ही मतलब कि रीजन होता है कि हमारे राज्य से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा शामिल हो, ठीक है। तो bihar, bihar राज्य भी यही चाहेगी, उसके राज्य का ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा शिक्षक भर्ती में शामिल हो। तो मात्र पिछली जुलाई वाली जो CTET हुआ है उसमें 5000 बच्चा ही शामिल हुआ है, केवल 5000 बच्चा पास ही हुआ है। तो निश्चित तौर पे यही संभावना जोड़ करके लोग लगा रहे हैं और उम्मीद भी यही है कि आप सभी को मौका मिलने वाला है अपेयरिंग में। जो अपेयरिंग में CTET देंगे, CTET अपीयरिंग, उनको मौका मिलने वाला है। जैसे आप अगर फेल हो गए हैं तो आपको जो है मौका मिलने वाला है, बस आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। जो दिसंबर में आप लोग CTET देंगे, दिसंबर में आपका एग्जाम वगैरह हो जाएगा, कोई दिक्कत आपको नहीं लेनी है, ठीक है। और कुछ लोग कहेंगे कि ये कब तक क्लियर हो जाएगा कि हम लोग शामिल हो रहे कि नहीं हो रहे हैं, तो कल से परिणाम जारी हो रहे हैं, तो निश्चित तौर पे आप सभी को विद इन एक सप्ताह अर्थात 23 तारीख, 23 से 25 अक्टूबर, 23 से 25 अक्टूबर के बीच आप सबको पता चल जाएगा कि आप सभी लोग शामिल हो रहे हैं कि नहीं शामिल हो रहे हैं। फिलहाल मेरी तरफ से आप शामिल हो रहे हैं, बाकी ईश्वर जाने क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो 21 बैच का बच्चा है, जो जिसके लिए जो यह मेरा वीडियो देख रहा है, 21 बैच का जो बीटीसी है मतलब उत्तर प्रदेश का, वो हाँ लगातार हमसे ये पूछता है कि भैया हमारा थर्ड सेमेस्टर तो क्लियर है, लेकिन फर्स्ट वाले में फलाने वाले में बैक लग गया है, तो क्या हम अपेयरिंग में फॉर्म डाल देंगे? बिल्कुल आप फॉर्म डाल देंगे, कोई दिक्कत। अगर अपेयरिंग का यहाँ नाम ले लिया CTET AppearingNotification का, तो आप भी फॉर्म डाल देंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चतुर्थ सेमेस्टर का पेपर आपका एक निश्चित क्राइटेरिया दिया जाएगा, चतुर्थ सेमेस्टर का पेपर इतने दिन के भीतर हो जाना चाहिए, और आपका पेपर उतने दिन के भीतर हो जाएगा ना, तो जो आप पह-, पहले बैक हैं, जैसे किसी का प्रथम में बैक लग गया है, किसी का सेकंड में बैक लग गया है, उसके लिए भी आपको एक निश्चित समय दिया जाएगा बीपीएससी आयोग की तरफ से कि आप इतने दिन के अंदर अपनी योग्यता को साबित कर दीजिए। ऐसा मौका पिछले भी वैकेंसी में दिया गया है और आने वाली वैकेंसी में भी दिया जाएगा, ऐसी पूरी उम्मीद है, ठीक है ना। तो आप टेंशन ना लीजिए, मैं आपके साथ खड़ा हूं निश्चित तौर पे। और कुछ लोग कहते हैं कि आपकी परीक्षा वगैरह कब तक हो जाएगी, तो परीक्षा के लिए देखिए डीमोटिवेट करने वाले तो बहुत होते हैं, यूट्यूब पर यूट्यूबर आपको बहुत मिल जाएंगे, ठीक है, लेकिन रियलिटी मैं बताता हूं आपके लिए खड़ा होने वाला कोई नहीं मिलेगा। जहां जिसके व्यूज आएंगे, जहां जिसके फायदे होंगे, वहां वो व्यक्ति काम करेगा, वही वीडियो बनाएगा, ठीक है। मेरा कोई उद्देश्य नहीं होता है, मेरा उद्देश्य यार जल्द से जल्द आपका पेपर हो जाए, biharshikshak भर्ती में हमारे बच्चे शामिल हो जाएं, हमारे साथी शामिल हो जाएं और नौकरी मिल जाए, बस हमारा जीवन सार्थक हो जाएगा, हमको कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। देखिए और, अ, लगभग लगभग बातें मैंने बता दिया है, सात दिनों के अंदर सारी चीज़ें आपके सामने होंगी कि आप लोग शामिल हो रहे हैं कि नहीं शामिल हो रहे हैं, है ना। अब मैं आपको बता देता हूँ कॉम्बिनेशन के बारे में, ठीक है। जो जिस विषय को लेकर के बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं भैया सिक्स टू एट में कॉम्बिनेशन चाहिए कि नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कॉम्बिनेशन की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। क्या होती है इसमें जो है कॉम्बिनेशन की ज़रूरत नहीं होती है सिक्स टू एट वाले में। जैसे कि आप ग्रेजुएशन किए हैं, ठीक है, आप ग्रेजुएशन किए हैं, आप ग्रेजुएशन किए हैं, ग्रेजुएशन में आपने कुछ भी लिया हो कोई दिक्कत नहीं। अगर आप CTET पास हैं, CTET पास हैं, ठीक है, आप CTET पास हैं और CTET के सेकंड पेपर में आपने S S T, S S T लिया है, क्या लिया है, S S T, social science, सामाजिक विज्ञान आपने लिया है। जैसे आपने बीकॉम किया होगा, आपने दर्शन शास्त्र किया है, आपने कुछ दूसरा कुछ लिया है, तो आप निश्चित तौर पे एसएसटी से ही पास होंगे, ठीक है। तो अगर आपने एसएसटी से पास किया है, आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, दर्शन शास्त्र, इकोनॉमिक्स, समाजशास्त्र, शारीरिक शिक्षा कुछ भी है, कोई दिक्कत नहीं है। आपने एसएसटी से पास किया है तो आपका एक सर्टिफिकेट हो गया कि आप सामाजिक विज्ञान विषय से फॉर्म डाल सकते हैं कक्षा कक्षा छः से लेकर के आठवीं तक। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप एसएसटी से फॉर्म न डालें, आप किसी लैंग्वेज से अर्थात किसी विषय से फॉर्म डालना चाहते हैं, जैसे आपके पास आपने ग्रेजुएशन में हिंदी लिया है, आपने ग्रेजुएशन में संस्कृत लिया है, आपने ग्रेजुएशन में बांग्ला लिया है, ठीक है, आपने बांग्ला लिया है, आपने मैथिली लिया है, ठीक है, आपने मैथिली लिया है, इस तरीके से आपका ग्रेजुएशन में विषय है, ठीक है, लैंग्वेज है, जैसे कुछ बच्चे होते नहीं है, जैसे मेरा भी है, मेरा जो है तीन साल हिंदी है, दो साल हिंदी है, तो मैं दो साल अगर हिंदी किया हूँ तो क्या मैं हिंदी के लिए एलिजिबल हूँ? जी बिल्कुल आप एलिजिबल हैं। अगर आपने दो साल भी लैंग्वेज पढ़ा है तो आप एलिजिबल हैं, कोई दिक्कत नहीं है हिंदी सब्जेक्ट के लिए। और अगर आप तीन साल किए हैं तो कोई डर ही नहीं है, तीन साल आपने हिंदी लिया है, तीन साल आप कर सकते हैं। इंग्लिश आपने दो साल लिया है, तीन साल लिया है तो निश्चित तौर पे आप एलिजिबल हैं उस सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। और मैथ साइंस वालों के लिए कोई दिक्कत नहीं है, मैथ साइंस आपने बीएससी किया है तो आप एलिजिबल हैं, एलिजिबल थे, एलिजिबल रहेंगे। आपका तो सीधा सीधा जो है फोटोकॉपी मिल गया है, भाई आपने किया है तो आप एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है ना। और कुछ लोग ये पूछ रहे थे कि भैया कितने नंबर का कैसे क्या आएगा, तो मैं आपको बता दूं, ये bihar जो biharshikshak भर्ती होने वाली है ना, ये निश्चित तौर पे अभी फिलहाल जो क्राइटेरिया है जो निकल करके सामने आई है वो यही है कि आपका 120 नंबर का पेपर होने वाला है, ठीक है। कितने नंबर का? 120 नंबर का पेपर होने वाला है। इसमें से दो पार्ट होने वाले हैं, एक पार्ट 80 नंबर का होगा, एक पार्ट 40 नंबर का होगा, ठीक है। एक 80 का होगा, एक 40 का होगा। अब 80 वाले पार्ट में आपका सब्जेक्ट आएगा, जैसे जो भी आपका सब्जेक्ट है, जैसे कोई बच्चा हिंदी से देना चाहता है तो हिंदी के 80 क्वेश्चन इसमें आने वाले हैं। और यकीन मानिएगा हिंदी के क्वेश्चन बहुत, कुछ भी क्वेश्चन यार आप बहुत ज़्यादा कठिन नहीं आएंगे, बस मेरी बात मानो, ठीक है। ये जो 40 नंबर वाला पेपर है इसमें क्या क्या आएगा बस इसको जान लो। इसमें तो आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट आएगा, और इसमें 40 नंबर में क्या क्या आएगा, इसमें आपका स्वतंत्रता आंदोलन आएगा, अर्थात स्वतंत्रता आंदोलन मैं अभी आपको बता देता हूँ, स्वतंत्रता आंदोलन आएगा। उसके बाद इसमें आपकी गणित आएगी, उसमें आपकी रीजनिंग आएगी, इसमें आपकी रीजनिंग आएगी, इसमें आपका भूगोल आएगा, ठीक है। स्वतंत्रता आंदोलन, गणित, रीजनिंग, भूगोल और, और कोई एक सब्जेक्ट और बच रहा है, स्वतंत्रता आंदोलन, गणित, रीजनिंग, भूगोल और हो सकता है यार करंट हो, एक दो तीन चार पाँच, स्वतंत्रता आंदोलन, गणित, रीजनिंग, भूगोल, आप करंट जोड़ सकते हैं, ठीक है। करंट, करंट में नहीं, करंट नहीं है भाई, करंट नहीं है, करंट नहीं है, साइंस है भाई, गलती से मैं लिख दिया, S C I E N C E, science, ठीक है। ये पांच सेगमेंट आपके 40 नंबर में आने वाले हैं। ये आठ आठ नंबर का आएगा। 8 नंबर का स्वतंत्रता आंदोलन उन्नीस सौ सैंतालीस, अठारह, सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक का इतिहास आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद गणित के जो है कक्षा छः से आठवीं तक जो bihar या सी आर टी की किताब है वहीं से क्वेश्चन आएगा, एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आता है, आसान क्वेश्चन। रीजनिंग भी वैसे आएगी, भूगोल भी वही चीज़ आने वाला है, ग्रह नक्षत्र तारे वगैरह, देखिए, जब वैकेंसी आ जाएगी, जब चीज़ें सामने होंगी तो मैं आपको खोल करके चीज़ें दिखाऊंगा। बस आपको मोटिवेट कर रहा हूं कि इतनी चीज़ें आसान है भाई, टेंशन ना लो, मैं हूं आपके साथ। और साइंस की भी देखिए, biharshikshak भर्ती की जो पिछली वैकेंसी हुई है उस पेपरों को देखने के बाद, एनालिसिस करने के बाद जानते हैं क्या पता चलता है, उसे देखने के बाद ये पता चलता है कि हमको जो है बहुत स्टैंडर्ड किताबें नहीं पढ़नी है, हमको माजिद हुसैन सर की ला करके भूगोल नहीं पढ़नी है, हमको एस के पांडे की जो है ला करके इतिहास या स्पेक्ट्रम की इतिहास नहीं पढ़नी है, एम लक्ष्मीकांत की पॉलिटी नहीं पढ़नी है। क्यों? क्योंकि जो इसके क्वेश्चंस आने वाले हैं, एक क्वेश्चन bihar की जो bihar एस सी ई आर टी की बुक है वहीं से आने वाली है। तो bihar एस सी ई आर टी की बुक आपको कहाँ से मिलेगी? अभी फिलहाल मैं टेलीग्राम पे नहीं दे रहा हूँ, जैसे ही वैकेंसी वगैरह आ जाती है bihar एस सी ई आर टी की पूरी बुक मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, ठीक है, फ्री ऑफ कास्ट में दे दूंगा। और जितना भी गाइडेंस हो सकता है मैं सब कुछ दे दूंगा, ठीक है। बस केवल आपको पढ़ना पड़ेगा। यकीन मानिए, मेरे ऊपर भरोसा करके आप पढ़ लोगे ना तो निश्चित तौर पे निकल जाएगा। कोई बहुत भारी भरकम सा आपको कोर्स वगैरह भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन कुछ लोग कहेंगे भैया कि अदर स्टेट वालों के लिए कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा होगी। देखिए भाई, कंपटीशन तो हर जगह है। आप एसएससी के बच्चों से कंपेरिजन करिए, एसएससी का बच्चा अट्ठाईस हज़ार की नौकरी के लिए अंडमान निकोबार में जाकर के टाइपिंग करता है बैठ करके, सी एच एस एल वाला। तो आप नौकरी के लिए ये मत सोचिए कि कहाँ वैकेंसी है, कहाँ कम है, कहाँ ज़्यादा है। एक बहुत बड़ी मार्जिन आपको दिखाई देगी, बहुत बड़ी वैकेंसी, बहुत बड़ा पद दिखाई देगा। मैं आपको कहता हूं, आप बत्तीस हज़ार पद जो जूनियर में दिखाई दे रहा है, इस कुछ लोग कहेंगे ना कि बत्तीस हज़ार में सोलह हज़ार निकाल दो, दस हज़ार पद जो है जनरल के लिए रहेंगे, तो दस हज़ार में आप कौन कौन सा पद ले लोगे भाई? मैं कहता हूं आप दस हज़ार ना देखो, बल्क में बत्तीस हज़ार देखो। आप इसमें देखो कि एक ही वैकेंसी मुझको चाहिए और उसके लिए मैं एलिजिबल हूं। यार इतनी ज़्यादा संख्या है, उसके लिए मैं इतने दिन से पढ़ाई कर रहा हूं, क्या एक सीट के लिए मैं एलिजिबल नहीं हूं? आप हैं एलिजिबल, इस बात को आप समझिए। और जो अस्सी नंबर वाला सेगमेंट का पेपर होने वाला है, जैसे जो, अ, जैसे आप हिंदी हैं, आपका हिंदी में कौन कौन सा आएगा, हिंदी का जो ग्रामर है ना, ग्रामर वाला पोर्शन ही पूरा आएगा अस्सी नंबर में। और कितनों भी खत्म टाइप का आपका ग्रामर होगा, इतना तो सही होगा ही होगा कि आप जो है चालीस नंबर पा जाएं, ठीक है, चालीस पैंतालीस नंबर आप यहाँ से पा जाइए, बीस पच्चीस नंबर यहाँ से पा जाइए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और इसका जो कटाफ बनाया जाएगा, कटाफ आप सभी लोग जानते हैं, कटाफ अड़तालीस नंबर बनता है, अड़तालीस नंबर चालीस परसेंट कटाफ बनेगा, मतलब अड़तालीस नंबर अगर आप पा जाते हैं एक सौ बीस में तो आप पास हैं, अर्थात नौकरी नहीं लगेगी, लेकिन हाँ अड़तालीस नंबर के नीचे आपका कटाफ भी नहीं बनेगा। अड़तालीस नंबर आप पाते हैं तो आप पास की कैटेगरी में रहेंगे, उसके बाद आपका कटाफ बनेगा, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर इंक्रीज करने का प्रयास कर, करना होगा आने वाले समय में, ठीक है। तो एक उम्मीद आपके लिए ज़रूर है और ये biharshikshak भर्ती बहुत बड़ा मौका है, अपीयरिंग वालों के लिए भी मौका रहेगा और जो बच्चा ब-, मतलब नौकरी जल्द से जल्द चाहता है उसके लिए भी एक मौका रहेगा।
ठीक है, कैसी लगी यह वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हमसे लगातार कुछ लोग मैसेज करते रहते हैं, भैया हे पढ़ाइए, हाउ पढ़ाइए, तो यार टेंशन ना लो, मैं लगातार काम कर रहा हूँ तो काम तो करता ही रहूँगा, है ना। तो फिलहाल धीरे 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 स्वस्थ हो रहा हूँ। कमजोरी है, डेंगू के बाद कमजोरी हो जाती है, आप सभी लोग जानते ही होंगे जो साइंस बैकग्राउंड से होंगे। और कैसी लगी है वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है कि सब कुछ सही होगा और निश्चित तौर पे मैं ईश्वर से प्रार्थना भी करता हूं कि आने वाले समय में आपको यहाँ मौका मिले और आप सभी लोग मौके पर चौका मारें और आपका जो सपना है उस सपने को पूर्ण करें। कल से रिजल्ट आ रहे हैं, निश्चित तौर पे कल बहुत सारे लोगों के घर में बधाइयाँ बजेंगी। बिहार में नौकरी लग रही है, चाहे जहाँ नौकरी लग रही है, कल से रिजल्ट आ रहे हैं तो कल से ही पूरा माहौल बनने लगेगा, ठीक है। और जो भी है सब कुछ बेहतर ही होगा। चलिए, यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा। न हो मायूस न घबराई अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। प्रयास करिए बेहतर करने के लिए, निश्चित तौर पे आने वाला समय बेहतर ही होगा, यह तय है। बस सकारात्मकता आपको नहीं छोड़नी है। माता पिता के सपने को साकार करने की एक जो जिद है, उस जिद को आप पाले रखिए। निश्चित तौर पे यही जिद आपको सफलता प्रदान कराएगी और तय है, इस बात की गारंटी ले, ले सकता हूं कि अगर आप रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी दिखाते हैं तो आने वाला समय आपका होगा और जो कुछ भी आप चाह रहे हैं आप सबको मिलने वाला है। बहुत बहुत धन्यवाद एवं आभार आप सभी।